उनकी नजर भारत के भविष्य पर थी। आखिरी सांस तक वो भारत के भविष्य निर्माण में जुटे रहे। उनकी नजर भारत को महाशक्ति बनाने पर थी। भारत को परमाणु संपन्न देश बनाकर उन्होंने देश की ताकत को एक नई दिशा दी। देश के राष्ट्रपति पद पर होते हुए जिस सादगी की मिसाल उन्होंने रखी वो पूरी दुनिया में बेमिसाल है।
मुझे तो बहुत बड़ा शौक लगा है। <clears throat> पहले तो इस बात पर विश्वास ही नहीं हो रहा था कि ऐसा कुछ हुआ है, क्योंकि उनके कोई बीमारी की वार्ता नहीं थी, न कुछ सुना था, इसलिए इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा था कि इतनी बड़ी हस्ती ऐसे अचानक हमारे में से चली जाएगी। ये बड़ी दुख की बात है, मेरे लिए तो है ही, मगर मैं समझती हूँ देश के लिए भी बहुत बड़ी दुख की बात है। बहुत बड़ा इसमें देश का लॉस हुआ है।
देश के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर A P J Abdul Kalam देश के महान वैज्ञानिक, Missile man, विचारक, चिंतक, भारत के भविष्य निर्माता, ये सारे विशेषण उनके नाम के साथ यूं ही नहीं जुड़े। इसके पीछे है एक तपस्या, शून्य से शिखर तक की Abdul Kalam की जीवन यात्रा। पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस, धनुषकोडी गांव, रामेश्वरम, तमिलनाडु। उस रोज गरीबी के आंगन में गूंजी थी Abdul Kalam की किलकारी। रामेश्वरम के सागर की हिलोर मारती लहरों के पास बसे धनुषकोडी गांव के इसी घर में पांच भाई और पांच बहनों का बड़ा सा परिवार। पिता जैनुलाब्दीन मछुआरों को नाव किराए पर देते थे, इसी से उनका घर चलता था। इस छोटे से स्कूल में कलाम ने प्राइमरी की पढ़ाई की थी। कलाम बचपन से ही कुछ अलग थे, कुछ अलग करने का जुनून था उनमें।
கிணறு கிணறு அதை கல்லை போட்டு போவார், ஒரு செங்கலை போட்டு பார்ப்பார். அது குமிழி வருது, ஆராய்ச்சி பண்ணிக்கிட்டே நிற்பார். பட்டமெல்லாம் செய்து விட்டு பறக்கிறது ஏரோப்ளான் மாதிரி சும்மா காயத்தில் செய்து.
Abdul Kalam को दूसरे बच्चों की तरह खेलना कूदना, शरारत करना पसंद नहीं था। उन्हें अकेले रहना भाता था। बचपन से ही रोजी रोटी का दबाव था। सुबह उठकर वो सबसे पहले अखबार खरीद कर लाते और उसे बेचते थे। स्कूल से बचा वक्त अपने चाचा की समुद्री सीपियों वाली दुकान पर देते थे।
रामेश्वरम का यह मंदिर Abdul Kalam की पूरी जिंदगी का साक्षी है। इसी मंदिर के पुजारी के बेटे रामनाथ शास्त्री से उन्होंने हिंदू रीति रिवाज सीखे। यहीं से सभी धर्मों में उनकी आस्था जगी थी। हाई स्कूल की पढ़ाई के लिए Abdul Kalam रामेश्वरम के स्वार्ट्ज हायर सेकेंडरी स्कूल में पहुंचे। स्कूल के मुख्य द्वार पर लिखी वक्त की अहमियत की इबारत कलाम को जिंदगी भर याद रही। साथ ही स्कूल में बड़ा बरगद का पेड़ उन्हें बताता रहा कि पढ़ो, बढ़ो, पढ़ाओ और बढ़ाओ। कलाम विज्ञान के साथ साथ राजनीतिक किताबें भी पढ़ते थे। यही वजह है कि वो कार्ल मार्क्स से प्रभावित होकर वामपंथी विचारधारा की तरफ मुड़ गए।
இல்லை, இதுவரையில் யாருமே கண்டுபிடிக்காத எந்த பொருளோ அதை என்னுடைய வாழ்க்கையில் கண்டுபிடிக்கணும். இதுவரையில் விஞ்ஞான ரீதியாக யாரும் எதுவுமே முயற்சி எடுத்து செய்யாத அந்த காரியத்தை நான் அதை செய்யணும். அது என்னுடைய வாழ்நாளில் அதுதான் ஒரு மேக்ஸிமம்.
उन्नीस सौ अट्ठावन में मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से कलाम ने अंतरिक्ष विज्ञान में ग्रेजुएशन किया। उन्नीस सौ साठ में उनकी जिंदगी में नया मोड़ तब आया जब मशहूर वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई ने उन्हें रॉकेट वैज्ञानिक के पद की पेशकश कर दी। देश के पहले स्वदेशी उपग्रह एस एल वी थ्री के प्रोजेक्ट लीडर थे कलाम। बरसों की मेहनत के बाद उन्नीस सौ अस्सी में एस एल वी थ्री का परीक्षण हुआ, जिसे शानदार कामयाबी मिली। A P J Abdul Kalam की सादगी की कहानी बयां ये लॉज करता है, जिसके कमरे में कलाम ने बीस साल काट दिए। यहीं रहते थे, यहीं के इसी ढाबे में खाना खाते थे। उन्नीस सौ अस्सी में उस वक्त की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने integrated guided missile development programme की शुरुआत की और कमान सौंपी कलाम को। इसके तहत जिन मिसाइलों को विकसित किया गया वो भारत की शान बनी। जरा फहरिस्त देख लीजिए। जमीन से हवा में मार करने वाली त्रिशूल मिसाइल, जमीन से जमीन पर मार करने वाली पृथ्वी मिसाइल, जमीन से हवा में मार करने वाली सुपरसोनिक आकाश मिसाइल, हवा से जमीन पर मार करने वाली टैंक भेदी नाग मिसाइल, पांच हजार किलोमीटर तक मार करने वाली अग्नि मिसाइल, धरती, आकाश और समुद्र में मार करने वाली ब्रह्मोस मिसाइल।
Abdul Kalam देश की ताकत बढ़ा रहे थे तो राजनीतिक दलों में उनकी पहचान भी बढ़ी थी। जुलाई उन्नीस सौ बानवे में उन्हें रक्षा मंत्रालय में वैज्ञानिक सलाहकार बनाया गया तो उन्नीस सौ संतानवे में उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Bharat Ratna से नवाजा गया। तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे को Abdul Kalam की अगुवाई में पोखरण में परमाणु परीक्षण मील का पत्थर साबित हुआ। अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने उन्हें अपना प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार बनाया। एन डी ए सरकार से नजदीकी और परमाणु परीक्षण के चलते Dr. Kalam की छवि राष्ट्रवादी मुस्लिम की बन गई।
एक स्पिरिट है और उस स्पिरिट को एक बायोलॉजिकल एक्सीडेंट की वो उस घर में पैदा हुए जो मुस्लिम थे, या वो उस टीचर के साथ पढ़े जो हिंदू था, या वो उस चर्च में उन्होंने काम किया जो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में।
Missile man A P J Abdul Kalam की जिंदगी में महत्वपूर्ण मोड़ तब आया जब दो हज़ार दो में एन डी ए ने उन्हें राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बना लिया। यानी तय हो गया कि भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति A P J Abdul Kalam ही बनेंगे।
Jainulabdeen Abdul Kalam,
Do swear in the name of God.
Do swear, swear in, in the name of God.
पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो राष्ट्रपति भवन उस रोज अपने नए राष्ट्रपति का इस्तकबाल कर रहा था। गैर राजनीतिक पृष्ठभूमि से आए पहले राष्ट्रपति, पहले वैज्ञानिक राष्ट्रपति, पहले अविवाहित राष्ट्रपति। एन डी ए ने अपनी धर्म निरपेक्ष छवि को मजबूत करने के लिए इन्हें मुस्लिम राष्ट्रपति के तौर पर प्रस्तुत किया। राष्ट्रपति भवन भी एक अलग अंदाज वाला राष्ट्रपति देख रहा था। लंबे लंबे सफेद बाल, पैंट शर्ट पहनने वाला, आधुनिक विचारों से लैस एक वैज्ञानिक राष्ट्रपति। तीन सौ चालीस कमरों के राष्ट्रपति भवन में आकर भी कलाम बदले नहीं, बल्कि राष्ट्रपति भवन और यहाँ के कानूनों को ही बदल दिया। मुगल गार्डन को कलाम ने हर्बल और आध्यात्मिक बगीचा बनाया। मुगल गार्डन घूमने आने वालों के लिए पहली बार पानी और नाश्ते का इंतजाम कलाम ने ही कराया। राष्ट्रपति भवन में कलाम ने मणिपुरी स्टाइल में एक शानदार झोपड़ी बनवाई, जिसके सोफे पर बैठकर उन्होंने दो किताबें भी लिखी थी। कलाम ने किसी नौकर से जूते का फीता बंधवाने से मना कर दिया, बल्कि ये काम वो अपने हाथों से करते थे।
जब राष्ट्रपति थे देश के, तो उन्होंने वो एक लोग कहते थे पब्लिक राष्ट्रपति, हाँ, इसलिए कि उन्होंने वो जो दीवारें होती हैं ऐसे पदों पे, वो दीवारें जो थी वो उन्होंने बड़ी हद तक हटा दी थी और वो लोगों से मिलते जुलते थे। राष्ट्रपति भवन उन्होंने बच्चों के लिए खोल दिया था, तो इससे उनकी मकबूलियत बहुत बढ़ गई थी।
देश के राष्ट्रपति बनने के बाद भी कलाम को सियासत के अंदाज भाते नहीं थे। उनका मन तो देश के बचपन को समृद्ध करने में लगता था। राष्ट्रपति रहते हुए भी वो कई स्कूलों में गए, बच्चों के बीच वक्त बिताया और राष्ट्रपति भवन के दरवाजे स्कूली बच्चों के लिए भी खुले। APJ Abdul Kalam ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्हें कोई भी ईमेल कर सकता था और सभी मेल का जवाब भी वो खुद देते थे। कलाम ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्हें बड़े से देश की छोटी छोटी समस्याएं दुखी कर जाती थीं। वो आगरा के किसी साधारण सी बच्ची के पाक का झूला तक ठीक करवा देते थे तो रमजान पर लाखों रुपए के कंबल खरीद कर गरीबों में बंटवा दिया करते। बतौर राष्ट्रपति उनके कई फैसले राजनीतिक विश्लेषकों की कसौटी पर कसे गए, लेकिन जो फैसले उन्होंने किए अपने विवेक से किए। राष्ट्रपति भवन उन्हें बंधन में नहीं बांध पाया। यही वजह है कि उन्होंने राष्ट्रपति के रूप में अपने दूसरे कार्यकाल के बारे में सोचा भी नहीं। पच्चीस जुलाई दो हज़ार सात को APJ Abdul Kalam एक अटैची और अपने कपड़े और सितार लेकर राष्ट्रपति भवन से बाहर निकल आए। कबीर के शब्दों में कहें तो जस की तस धर दीन ही चदरिया। राष्ट्रपति भवन से निकलने के बाद APJ Abdul Kalam अपने मूल काम पर लौटे। भारत के भविष्य के निर्माण में वो जुट गए। उनके पास विजन था, जिस पर उन्होंने विजन दो हज़ार बीस नाम की किताब भी लिखी थी। उनके इस विजन में समृद्ध भारत, मजबूत भारत और शिक्षित भारत की कल्पना थी। डॉक्टर कलाम ने भारत के भविष्य निर्माण के लिए करीब दर्जन भर किताबें लिखी। डॉक्टर कलाम ने कुरान और भगवत गीता दोनों का अध्ययन किया था। दोनों की छाप उनके व्यक्तित्व पर दिखती थी। मजहब से वो मुस्लिम थे, लेकिन शाकाहारी थे। डॉक्टर कलाम की उम्र ढल रही थी, लेकिन चुस्ती फुर्ती ऐसी कि किसी जवान को भी मात देने वाली। वो उम्र से बुजुर्ग हुए थे, लेकिन उनके भीतर एक बच्चा बसता था जो उन्हें हंसाता था, हमेशा कुछ नया करने के लिए आगे बढ़ाता था। सोमवार को भी कलाम Shillong के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट गए थे, जहां छात्रों के बीच भाषण देते हुए अचानक उनकी तबीयत बिगड़ी। आनन फानन में उन्हें अस्पताल ले जाया गया, लेकिन देर हो चुकी थी। पिंजरा खाली हो चुका था, पंछी उड़ गया था। तिरासी साल की उम्र में आखिरी सांस तक उन्होंने उन बच्चों के साथ वक्त बिताया जिनमें वो भारत का भविष्य देखते थे। डॉक्टर APJ Abdul Kalam तो दुनिया को अलविदा कह गए, लेकिन अपने पीछे छोड़ गए हैं हजारों ऐसी दास्तान जो सदियों तक उनकी याद दिलाती रहेगी।